नमस्कार दोस्तों, आप सभी को मेरे YouTube channel Medi Friends में स्वागत है। मैं हूं अखिल और आज हम बात करने वाले हैं Norlut-N Tablet के बारे में। Norlut-N Tablet Cipla company की आती है और इसका जो केमिकल नेम है वो आप देख सकते हैं। ये कंपोजिशंस नेम जो इसका है वो है नॉर्थिस्टेरोन। फाइव एम जी में ये टैबलेट होता है। मैं आपको बता दूं कि मैं किसी भी कंपनी के ब्रांड को प्रमोट नहीं करता हूं। इसकी जो केमिकल नेम कंपोजिशंस नेम है नॉर्थिस्टेरोन फाइव एम जी। ये टैबलेट आप किसी भी जो है मेडिकल स्टोर से ले सकते हैं, चाहे तो इस केमिकल का किसी और कंपनी का भी ले सकते हैं, जैसे कैडिला का प्रिमोलुट एन के नाम से आता है, चाहे तो आप सिस्टोपिक का सिस्रोन एन के नाम से ले सकते हैं। समथिंग ये पचास से साठ रुपये के बीच का ये टैबलेट आपके लिए आएगा। तो हो सकता है मैं जिस टैबलेट की बात कर रहा हूँ, जो हमारे व्यूवर देख रहे हैं उनमें से बहुत सारे व्यूवर को इसके बारे में पता होगा, बट यकीन मानिए जिन्हें इसके बारे में नहीं पता है उसके लिए ये वीडियो बहुत ही लाभदायक होने वाला है, खास करके उन गर्ल्स या वुमेंस के लिए जिनको इसके बारे में नहीं पता है, उनके लिए यह जानना बहुत ही ज़रूरी है। तो आइए वीडियो को लंबा ना करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। आप सभी से अनुरोध है, अगर ये वीडियो आपको पसंद आए, आपको लगता है कि आपके लिए लाभदायक है, तो वीडियो को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करना ना भूलें और बेल बटन को अवश्य दबाएं ताकि हमारे न्यू न्यू वीडियो आप तक टाइम से पहुंचते रहे। बात करते हैं Norlut-N की बेनिफिट्स के बारे में। जो Norlut-N Tablet है जिसका कंपोजिशन नेम नॉर्थिस्टेरोन फाइव एम जी में होता है, ये टैबलेट खासकर उनके लिए बहुत ही ज़्यादा लाभदायक है जिनको मान के चलिए कि किसी के घर में फंक्शन है या पूजा पाठ है, तो उस कंडीशंस में लेडीज़ चाहती हैं कि उनका जो पीरियड है उस बीच में ना आए, क्योंकि पीरियड आने की वजह से उनके बहुत सारे कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है, इरिटेशन, चिड़चिड़ापन। तो उस कारण वो चाहती हैं कि उन्हें चार पाँच दिनों के लिए वो पीरियड डिले हो जाए। मान के चलिए अगर हम चाहते हैं कि पाँच दिनों के लिए डिले हो जाए और आज से हम चाहते हैं, तो आज से सुबह शाम एक एक गोली खाना खाने के बाद, सुबह नाश्ते के बाद और रात में खाना खाने के बाद अगर लें, तब तक लें जब तक आप चाहते हैं कि डिले हो, तब तक के लिए यह पीरियड आपका आना बंद हो जाएगा। दूसरा, किसी किसी व्यक्ति को अगर पीरियड नहीं आ रहा है, एक आध महीना डिले हो गया और अब तक नहीं आ रहा है, तो उन व्यक्ति को भी अक्सर ये डॉक्टर प्रिस्क्राइब करते हैं कि आप इस टैबलेट को पाँच दिन तक सुबह शाम एक एक गोली लें।
और उसके बाद आप इसे छोड़ दें तो अगले 10 से 15 दिनों के अंदर आपका पीरियड नियमित रूप से आ जाएगा। अब हम बात करते हैं प्लस ये और भी बहुत सारी चीज़ों में काम आता है, जैसे कई लेडीज़ों को क्या होता है कि महीने में दो बार पीरियड आना या खुल के नहीं आना, या कभी कभार ऐसा हो जाता है कि आता है तो बहुत ज़्यादा पेन होता है, तो उस कंडीशंस में भी डॉक्टर इसे प्रिस्क्राइब करते हैं। बात करूँ इनके साइड इफ़ेक्ट के बारे में, तो ऐसा हो सकता है कि इसे लेने से कुछ लोगों को वोमिटिंग जैसा फील होता है, हेडेक फील होता है, कोई खास इसके डेंजरस साइड इफ़ेक्ट नहीं है। वैसे आप जानते होंगे कि किसी भी medicine को अगर आप रेगुलरली लंबा समय तक लेते हैं तो उससे साइड इफ़ेक्ट होता है, लेकिन आप इसे रेगुलरली ना लें, या अगर आपको रेगुलरली लेना पड़े किसी वजह से तो आप डॉक्टर का सलाह लें। साथ ही मैं आपको सूचित करना चाहूँ, इसके प्रिकॉशन पे जो ध्यान देना है, जो लेडीज़ प्रेग्नेंट हो उस कंडीशंस में इस medicine का उपयोग ना करें, नहीं तो वो बहुत ही ज़्यादा हानिकारक हो सकता है। जो फीडिंग करा रहे हैं वो बिल्कुल ले सकते हैं, लेकिन फिर भी अगर आप चाहें तो डॉक्टर से संपर्क कर सकते हैं। उम्मीद करता हूं दोस्तों कि आपको ये वीडियो लाभदायक लगा हो, और अगर आपको पसंद कर हुआ हो ये वीडियो तो प्लीज़ आप इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। अब तक के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे अपने न्यू इस चैनल पे न्यू वीडियो के साथ में। धन्यवाद, जय हिंद।